द्वितीय वर्ष चित्रकला के प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor Vandana Joshi, assistant professor SMB college Nathdwara से आपको आज पैक ग्रुप के दूसरे कलाकार F.N.Suja के बारे में बता रही हूँ। S N Souza F N Souza जन्मकाल प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के अगुआ एवं संस्थापकों में से एक गिने जाने वाले कलाकार हैं। इनका पूरा नाम Francis Newton Souza F N Souza का जन्म 1924 ईस्वी को गोवा में हुआ। बाल्यकाल में ही उनके पिता की मृत्यु हो गई थी, अतः वे अपनी माँ के साथ मुंबई में रहने लगे। किंतु सूजा की अस्वस्थता के कारण उनकी माँ ने उन्हें गोवा भेज दिया, जहाँ वे अपनी दादी के साथ रहते थे। शिक्षा, क्योंकि सूजा को चित्रकला में रुचि थी, अतः उन्होंने सन उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में मुंबई के sir J J school of arts में प्रवेश लिया। सूजा प्रारंभ से ही विद्रोही विचारधारा के थे, साथ ही कम्युनिस्ट भी थे। सूजा के जीवन में अनेक ऐसी घटनाएँ घटी जिन्होंने उनके मन पर विपरीत प्रभाव डाला और उन्हें विद्रोही बना दिया। वह थी एक तो पारिवारिक निर्धनता, दूसरे जीवन संग्राम में अग्रसर होने के साधनों का अभाव और फिर अनाकर्षक व्यक्तित्व, जिसके कारण आप दो बार स्कूल से निकाले गए। उनकी मनोव्यथा की ही प्रतिक्रिया है जिसके कारण उनके रंग और रेखाओं में समाज की पीड़ा और घुटन समाहित है। सूजा को शुरू में मैक्सिको के सुप्रसिद्ध कलाकार दिगा रिबेका ने अत्यधिक प्रभावित किया। रिबेरा के चित्रण में निर्माण कौशल और संगठन विधि और ओज जोज ओरोज के चमकीले रंगों के वैविध्य ने उन्हें इतना प्रभावित किया कि उनके चित्रों पर भी वही छाप बलवती रही। बाद में सेजा, गोगा और मातिस का प्रभाव भी उनकी कला पर पड़ा, जो ब्लू लेडी, दूसर भूदृश्य जैसे चित्रों में द्रष्टव्य है। जॉर्जे राउले की कला से प्रेरित हो अपनी गौथिक पद्धति पर क्राइस्ट और बाइबिल की कथा आख्यानों जैसे आदम और ईव का स्वर्ग से बहिष्कार आदि चित्रों का निर्माण किया। मूर्ति कला में खजुराहो की मूर्ति भंगिमाओं ने भी इन्हें विशेष आकृष्ट किया, जिसकी प्रेरणा से आपने प्रणयी नामक शीर्षक लिए चित्र ज्यामितिक रूपाकारों में चित्रित किया। इसके पश्चात भारतीय लोक कलाओं, निग्रो और मायन मूर्तिकला की सहज पुरातनता ने भी इन्हें प्रभावित किया। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट समूह की स्थापना। सूजा ने सन उन्नीस ईस्वी में प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट समूह की स्थापना की। इनका कहना था कि आपने लोगों के बीच प्रेरणा स्रोत कायम करने के लिए एक ग्रुप की नींव डाली जानी चाहिए, जिसका सहयोग आरा एवं रजा ने दिया और नाम प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप दिया, क्योंकि प्रोग्रेसिव शब्द में आगे जाने, आगे बढ़ने का मंतव्य छिपा हुआ था। सन 1948 ईस्वी में इसकी पहली समूह प्रदर्शनी हुई। फ्रांसिस न्यूटन सूजा ने एक जगह कहा है, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की स्थापना और भारत की स्वतंत्रता लगभग एक ही वक्त हुई। यह बात सांकेतिक तो ज़रूरी थी, पर बिल्कुल अनायास। सन उन्नीस ईस्वी में उन्होंने portrait of progressive artist group का चित्रांकन किया। सूजा आकृतियों के कलाकार के लिए मशहूर रहे। उनके नारी चित्रों में आकृतियाँ अनेक अनुभूतियाँ, कोमल भावनाएँ, उल्लास और आतुरता दर्शाती हैं। मुखाकृतियाँ के चित्रण में उनकी रेखाएँ कटीली, धारदार और शक्तिशाली हैं। रेखांकनों में सूजा की पकड़ गहरी पेट लिए है। उनके मुख आकार में छोटे, जबड़ा चिपका हुआ और मुँह खुला और मुँह पर यत्र तत्र बनाए नाक, कान, आँख मुखाकृति को निरुद्देश्य बना देते हैं। उनके द्वारा चित्रित निर्वसनाओं का चित्रण भी प्रमुख है। सन उन्नीस ईस्वी में ही सूजा इसी प्रकार की नग्न नारी चित्र बना रहे हैं, जिनमें दया और सौहार्द की भावना प्रदर्शित है। सूजा कहते हैं कि सारी सभ्यता ही निर्वसन है, अश्लीलता की कोई सर्वमान्य परिभाषा नहीं है। उनका कहना है, मैंने शुद्ध कला के समस्त सिद्धांतों को ताक पर रखकर लोभ, दुर्भिक्ष, बलात्कार, युद्ध और मृत्यु को चित्रित किया है। सूली, नारी और दार्शनिक महात्मा गांधी और मनुष्य को दशा, शेर को निकला परिवार, हजरत ईशा, मस्तक, निर्वाण आदि सूजा के प्रसिद्ध चित्रों में गिने जाते हैं। प्रारंभ से वर्तमान तक मूर्त चित्रों का सृजन कर रहे सूजा का कहना है कि अमूर्त कला जैसी कोई चीज़ है ही नहीं। हर मूर्त रचना में अमूर्त तत्व होते हैं। कला में अमूर्त संभव ही नहीं। सन उन्नीस ईस्वी में सूजा ने पोर्ट्रेट ऑफ़ सनफोई रेडमांड बनाया, जो किसी वैज्ञानिक का प्रतीत होता है। केश रहित मस्तिष्क से निकलता त्रिकोणीय आकार पर सूजा कहते हैं, सूरज को पचाकर अपनी ज़िंदगी के प्रिज्म से इंद्रधनुष बनाओ और ब्रह्मांड तुम्हारा हो जाएगा।
सन उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी में सूजा ब्रिटेन चले गए। वे समकालीन पश्चिमी कला को महत्वपूर्ण नहीं मानते थे, अपितु आधुनिक भारतीय कला को वे चुनौतीपूर्ण बताते हैं। सूजा ने अपने चित्रों का प्रदर्शन मुंबई, दिल्ली, यूरोप व अमेरिका अनेक देशों में किया। बच्चों, ये हमने पढ़ा सूजा के बारे में, उसकी प्रदर्शनी, उसकी चित्रण यात्रा, उसके समूह, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट समूह की स्थापना कैसे हुई जो, और उसके चित्रों का क्या क्या प्रभाव रहा, उस पर किसका प्रभाव रहा, उसके शिक्षा में कौन कौन सी विचारधाराएं रही, उसका जन्म और बाल्यकाल कैसा रहा, ये सब हमने सूजा के बारे में पढ़ा। कल हम पढ़ेंगे रजा के बारे में। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप का, पैक ग्रुप का एक तीसरा कलाकार है जो सैदर सैयद हैदर रजा, इसको हम कल अध्ययन करेंगे। आशा करती हूँ आपको F N Souza, Francis Newton Souza समझ में आए होंगे। यह पैक ग्रुप के कलाकार, संस्थापक कलाकारों में से एक हैं। धन्यवाद।